नमस्कार आप देख रहे हैं कितानिश टीवी प्रसुत है समाचार हुसेनाबाद से समभादाता विकास कुमार की रिपोर्ट लॉक्टाउन में रविवार को मुंबई से लौट रहे हुसेनाबाद के जैपरकास चौक के समीब एक परवासी मज़ूर की मौथ हो गई मिली जानकारी के नुसार रविवार की दुपहर बाद एक ट्रक में एक व्यक्ति को उतार कर चलते बना उतारे गई व्यक्ति की स्वास्त हारत काफी खराब थी आसपास के लोगों ने हुसेनाबाद पुलिसवा स्वास्त कर्मियों को इसकी सूचना दे सूचना मिलते ही हुसेनाबाद थाना परवारी राजदे परसाद ने एसाई वीर बहादु सिंग अन्य जवान को स्वास्त कर्मियों के साथ खटना सर पर फेजा जहां चिकिसकों द्वारा जाज के दोरान व्यक्ति मृत पाए गया मृत के पास एक बैक था जिसमें कपड़ा, मोबाइल फोन, अधार कार्ट सहीत अन्य समान था आधार कार्ट के अनुसार मृत की पहचान हुसेन अबाध थाना शेत्र के बैदौलिया अली नगन निवासी नरेश सिंग के 32 वर्षय पुत्र अजे परशाद चंदरवंशी के रूप में हुई है हुसेनबाद पूलिस ने शब को कबसे मेग कर पोस्माचम कराकर परीजनों को सौफ दिया हुसेनबाद अनुमंडल पदारिकारे कुंदन कुमार ने बताए कि परीजनों से प्राप्त जानकारी के अनुसार प्यक्तिकी मौत बिमारी की कारण हुई है बावजुदिस के हुसेनबाद थाना में यूडी दर्ज करवाई गई है जिसकी पुलिस अनुसंधान कर रही है वही अनुमंदली एस्पताल उपाद धिक्षक डॉक्टर रतनेश कुमार ने बताये की प्रतमत्रिष्टी से मौत का कारण लू लगना प्रतीत होता है हुसेनबाद पुलिस ने शवको पोस्मार्टम कराकर परिजनों को सौंप दिया है धन्यवाद झाल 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 झाल